हुंडई ने भारत में नई वरना को दस दशमलव नौ शून्य लाख रुपए की कीमत में लॉन्च कर दिया है, जो कि टॉप वेरिएंट के लिए सत्रह दशमलव तीन आठ लाख रुपए तक जाता है। नई वरना को चार वेरिएंट के विकल्प में लाया गया है। इसे 8000 बुकिंग मिल चुकी है। नई हुंडई वरना के फीचर्स की बात करें तो इसमें 10.25 inch HD touchscreen infotainment system, switchable type infotainment व एसी स्विच कंट्रोलर, चौसठ रंग वाला एम्बिएंट लाइटिंग, हीटेड व cooled seats, electric sunroof, power adjustable driver seat दिया गया है। इसके साथ ही नई वरना में ब्लूलिंक कनेक्टेड तकनीक, Bose premium audio system, smart trunk दिया गया है। इसके इंटीरियर में दस पच्चीस inch digital instrument cluster, dual tone black and white interior, ventilated front seat आदि दिया गया है। नई हुंडई वरना के इंजन विकल्प की बात करें तो इसमें एक डॉट पाँच लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो 115 एचपी का पावर व 144 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। वहीं इसका एक डॉट पाँच लीटर टर्बोपेट्रोल इंजन 160 एचपी का पावर व दो सौ तिरपन न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इसमें छह स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स स्टैंडर्ड रूप से मिलता है। वहीं टर्बोपेट्रोल इंजन में सात स्पीड डीसीटी गियरबॉक्स दिया गया है। वहीं नई वरना में सीवीटी गियरबॉक्स विकल्प मिलता है। इसमें डीजल इंजन का विकल्प नहीं दिया गया है। 2023 हुंडई वरना में सुरक्षा के लिए एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम दिया गया है, जिसके तहत autonomous emergency braking, lane keep assist, adaptive cruise control आदि शामिल है। इसमें छह एयरबैग, ईबीडी के साथ एबीएस, ट्रैक्शन कंट्रोल, फ्रंट व रियर पार्किंग दिया गया है। इसके इंटीरियर में दो रंग विकल्प ब्लैक व बेस तथा हायर वेरिएंट में ब्लैक व रेड मिलता है। इसमें 528 लीटर का बूट स्पेस मिलता है तथा इस कार को सात सिंगल टोन व दो डुअल टोन रंग विकल्प में उपलब्ध कराया गया है। 2023 हुंडई वरना के डिजाइन की बात करें तो सामने हिस्से में बड़ा radiator grille, split headlight setup तथा मुख्य हेडलाइट यूनिट दिया गया है। इसमें एलईडी डीआरएल दिया गया है, जो बोनट व फ्रंट बम्पर को अलग करता है। वहीं इसके साइड हिस्से में शानदार कैरेक्टर लाइन, स्लोपिंग रूफलाइन व shark fin antenna, diamond cut alloy wheels दिया गया है। पीछे हिस्से में एलाकार का टेल लाइट व एलईडी लाइट बार दिया गया है। पीछे एलईडी।